मध्य प्रदेश के रीवा में ऐसी कई इमारतें हैं जो ब्रिटिश स्थापत्य शैली से प्रभावित हैं। इन इमारतों का निर्माण अंग्रेजी हुकूमत के दौरान कराया गया था। आज भी यह इमारतें जस की तस खड़ी हुई हैं। इनमें से एक इमारत रीवा की सेंट्रल जेल भी है। केंद्रीय जेल रीवा का निर्माण वर्ष अठारह में कराया गया था। इस जेल का नक्शा इंग्लैंड के मशहूर इंजीनियर जी हैरिस ने तैयार किया था, जिसमें कैदियों के लिए खेलकूद की व्यवस्था, फांसी घर व महिलाओं के लिए अलग अलग बैरक बनाए गए थे। इतिहासकार असद खान बताते हैं कि हैरिस ने जेल बिल्डिंग का खाका तैयार किया था। जेल के बिल्डिंग का मुख्य गेट ब्रिटिश स्थापत्य शैली से हद तक प्रभावित है। जेल का काम वर्ष अठारह सौ चौरासी में शुरू किया गया था। उसमें कई बैरक बनाए गए, फांसी घर बनाए गए और लगभग 15 फीट ऊंची जेल की दीवार बनाई गई है। वर्ष अठारह सौ पचासी में केंद्रीय जेल रीवा में नब्बे हजार आठ चार सौ पचासी रुपए की लागत में बनकर तैयार हुई थी। तभी से उस जेल में कैदियों को रखा जाने लगा है। मध्य प्रदेश ही नहीं, पूरे देश में रीवा की केंद्रीय जेल काफी मशहूर है। प्रदेश के कई जिलों के सजा काट रहे कैदियों को रीवा जेल में रखा जाता है। इतिहासकार असद खान के मुताबिक वर्ष अठारह सौ चौरासी उन्नीस सौ पाँच के बीच इस जेल में 20 फांसियां दी गई हैं।
दूसरी जो इमारत बनवाई मेजर बार ने, उसके लिए भी इंजीनियर जो है मुकर्रर किया गया जी हैरिस को, यानी हैरिसन को। तो हैरिसन ने जेल बिल्डिंग का खाका तैयार किया, नक्शा तैयार किया। और आप देखेंगे कि जेल बिल्डिंग में उसका जो मुख्य गेट है पूरा का पूरा ब्रिटिश स्थापत्य शैली से प्रभावित है। उन्नीस सौ अठारह सौ चौरासी में उसका काम शुरू किया गया जेल का, और उसमें कई बैरक बनाए गए, फांसी घर बनाया गया और लगभग पंद्रह फुट ऊंची दीवार बनाई गई उसकी जेल की। और कई कई जगह उनके कैदियों के लिए खेल कूद के भी बनाए गए, ग्राउंड बनाए गए थे उस वक्त। तो ये जेल जो है उन्नीस सौ अठारह सौ पचासी में नब्बे हज़ार चार सौ उनतीस रुपये के लागत से बन के तैयार हुई थी और उस जेल में कैदियों को रखे जाना लगा। उस जेल में महिला बैरक भी था जहाँ पे महिला कैदियों को रखा जाता था। तो अठारह सौ इक्यासी से उन्नीस सौ पाँच के बीच बीच में उस जेल में बीस फांसियाँ दी गई हैं, बीस लोगों को फांसी में चढ़ाया गया है।
और उन्नीस सौ इक्यासी से अठारह सौ इक्यासी से 1905 तक के मध्य में 127 लोगों को आजन्म कारावास दिया गया था। आज भी वो जेल बहुत अच्छी हालत में है और हज़ारों कैदी उसमें रह रहे हैं। फांसी घर को बंद कर दिया गया था, चूँकि 1905 के बाद एक फांसी और हुई है, लेकिन उसके बाद उसको बंद कर दिया गया था।